नमस्कार दोस्तों, NAS lecture series में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में जो हमारे RC network हैं उन RC network की synthesis with help of core one form कैसे बनती है, विद हेल्प ऑफ एग्जांपल पूरा इन डिटेल आपके सामने एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है कि जब भी आपकी कोर वन फॉर्म हम यूज़ करते हैं तो एलसी नेटवर्क में भी आपने देखा होगा कि इसमें नोमिनेटर और डिनोमिनेटर कोई भी फंक्शन अगर गिवन है तो उसकी पावर्स को डिसेंडिंग ऑर्डर्स में लिखा जाता है। इसके साथ फिर हम कॉन्टिन्यूड फ्रैक्शन अप्रोच यूज़ करते हैं और इसमें कोर वन फॉर्म में अगर RC network है तो सीरीज एलिमेंट हमेशा आपका रजिस्टर बनेगा और जो पैरेलल एलिमेंट है वो हमेशा आपका कैपेसिटर बनेगा। तो इन जनरल जो सर्किट फॉर्मेशन है with help of core one form of RC network वो क्या बनेगी, सीरीज एलिमेंट रजिस्टर होगा और पैरेलल एलिमेंट आपका capacitor, again series element resistor, parallel element parallel and so on. ये आपका इस टाइप का एक जनरल सर्किट बनता दिखाई देगा। यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल को हम कंप्लीटली सोल्व करेंगे, हर स्टेप्स को एक्सप्लेन करेंगे। Z of S is S plus one into S plus four divide by S into S plus two into S plus five. ये जो फंक्शन है ये आपका ZRC network की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं उन सभी को फॉलो करता है। इसका मतलब ये जो फंक्शन है इसको हमें ZRC of S भी लिख सकता हूँ। अब इसके बाद अगर ऐसा फंक्शन आपको दे दिया जाए तो आपको कोर वन फॉर्म कैसे अप्लाई करनी है, इसके लिए बच्चे आप सबसे पहले जो फैक्टर्स हैं उसको पॉलिनोमियल्स में कन्वर्ट कर लीजिए। ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, S square plus five S plus four. नीचे क्या बनेगा आपका, कंप्लीट आप जब सोल्व करेंगे तो एस क्यूब और यहाँ पे क्या होगा सेवन एस स्क्वेयर और यहाँ टेन इंटू एस, ये बन जाएगा। तो अगर अब आप क्या करेंगे, ये जो है डिसेंडिंग ऑर्डर्स में पावर है, पहले टू है, फिर एस की वन है, फिर एस की ज़ीरो, एस की थ्री, एस की टू, एस की वन, राइट। लेकिन यहाँ पे कॉन्टिन्यूड फ्रैक्शंस के लिए ये जो डिवीज़न है ये पॉसिबल नहीं है। तो अगर हम ऐसा करते हैं तो कुछ टाइम के बाद हम देखेंगे कि हमारे जो कॉन्टिन्यूड फ्रैक्शंस हैं वो नेगेटिव वैल्यूज़ के आएंगे और नेगेटिव वैल्यूज़ हमारी फिजिबल नहीं होती हैं। तो इसका मतलब अगर ऐसा होगा तो हम इसको y of s में कन्वर्ट कर लेंगे।
I repeat, y of s में क्यों कन्वर्ट किया? क्योंकि अगर मैं कोर वन फॉर्म स्टैंडर्ड यहाँ यूज़ करूँ, इसको डिवाइड करूँ इससे, तो एक स्टेप के बाद रिमाइंडर्स नेगेटिव मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, और जब रिमाइंडर्स नेगेटिव मिलेंगे तो हम नेटवर्क को सिंथेसाइज नहीं कर सकते, क्योंकि रेजिड्यूज हर हाल में पॉजिटिव बनाए रखने पड़ते हैं। तो S cube plus S square plus ten into S, ये आपका अब नोमिनेटर बन चुका है। नोमिनेटर जो था अब उसको डिनोमिनेटर बना दीजिए, क्योंकि इम्पीडेंस और एडमिटेंस फंक्शन एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। तो ये आपका S square plus, plus five into S right plus four, ये आपका वाई ऑफ एस आ चुका है। अब हम वही सिंपल कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे जो हमने L C core one form में यूज़ किया था, इसको हमें डिवाइड करना है। तो ये इक्वेशन मैं यहाँ लिखूँगा, this is S cube plus seven S square plus ten into S. Divide किससे करेंगे? S square plus five S plus four. तो सबसे पहले डिवीजन करेंगे तो ये एस पे चला जाएगा, यहाँ एस क्यूब आ गया, एस को फाइव एस से तो फाइव एस स्क्वेयर आ गया, फिर एस को फोर से तो फोर इंटू एस ये आ गया। अब यहाँ पे साइन चेंज होंगे, ये कैंसिल आउट हो गया, सेवन एस स्क्वेयर से five S square, two S square रह गया, और यहाँ ten S minus four S that is six S रह गया। अब ये जो रिमाइंडर था ये, ये आपका डिवाइजर बन जाएगा, और जो डिवाइजर था वो अब डिविडेंड बन जाएगा, उसको यहाँ लिख सकते हो। इसी तरीके से कॉन्टिन्यूड फ्रैक्शन हम यूज़ करते हैं कोर वन फॉर्म में। तो अब ये किस पे जाएगा? अब ये फाइनली वन बाई टू पे जाएगा। वन बाई टू पे गया क्योंकि हमें फर्स्ट फैक्टर को कैंसिल आउट करना पड़ता है, तो ये आपका S square one by two multiply six S कितना बनेगा, ये आपका थ्री एस रह गया, राइट। तो अब फाइनली नेगेटिव नेगेटिव ये cancel out, five S minus three S, ये बचे आपका टू एस, ऊपर से आप फोर उतार लेंगे तो टू एस प्लस फोर जो रिमाइंडर था अब वो डिवाइज़र बन चुका है, यहाँ जो डिवाइज़र था वो अब डिविडेंड बन चुका है, two S square plus six S. अब कितने पे जाएगा? अब ये सिंपली आपका एस पे जाएगा, एस पे जाएगा तो कितना होगा, two S square plus S into four that is four S, ये यहाँ से cancel out, four S six S minus four S, यहाँ पे आपका टू एस बचेगा, अब ये आपका डिवाइजर हो गया। अब इसको आप यहाँ लिख दीजिए two S plus four, right. तो अब ये कितने पे जाएगा, वन पे जाएगा। वन पे जाते ही two S, two S cancel out, यहाँ से फोर उतार लीजिए और ये वैल्यू अब यहाँ लिख दीजिए। तो अब ये कितने पे जाएगा, अब जाएगा ये एस डिवाइडेड बाई टू पे, एस डिवाइड बाई टू पे जाएगा तो ये यहाँ पे टू एस हो जाएगा और फाइनली यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। अब देखो हमने वाई ऑफ एस से स्टार्ट किया था, तो इसका मतलब जो पहला कोसेंट है वो किस में चेक करूँगा, वाई ऑफ एस के फॉर्म्स में ही चेक करूँगा। दूसरा जो है वो किसमें चेक करूँगा, जेड ऑफ एस की फॉर्म में चेक करूँगा। तीसरा है वो किसमें चेक करूँगा, अल्टरनेट चेक करता हूँ, वाई ऑफ एस में चेक करूँगा। तो जो फोर्थ है वो किसमें होगा, वो जेड ऑफ एस में चेक होगा और लास्ट जो है वो वाई ऑफ एस में चेक होगा। तो वाई ऑफ एस में कैसे चेक करते हैं, वाई ऑफ एस में तो standard form C into S होता है, तो इसका मतलब एस के साथ जो कोफिशिएंट है वो सी वैल्यू है, यानी यहाँ से मेरा कैपेसिटर मिला कितना, वन फैरेड का। और ये वाई ऑफ एस की वजह से जो एलिमेंट है वो एलिमेंट कैसा होगा, वो हंड्रेड परसेंट आपका पैरेलल कनेक्शंस का होगा। फिर जेड ऑफ एस क्या है, एक रियल नंबर है वन बाई टू, इसका मतलब यहाँ से क्या मिला मुझे, रेजिस्टेंस मिल गया वन बाई टू ओम्स का। और जेड ऑफ एस से जो एलिमेंट निकला वो कहाँ कनेक्ट होता है, वो हमेशा सीरीज में कनेक्ट होता है। सिमिलरली वाई ऑफ एस क्या है, एस इसकी तरह एस है, तो यानी यहाँ से भी मेरा क्या मिल गया, वन फैरेड का कैपेसिटर मिल गया और ऑब्वियसली वो पैरेलल में होगा। जेड ऑफ एस एक कांस्टेंट नंबर है, तो इसका मतलब यहाँ से ये आपका क्या है, एक रजिस्टर है वन ओम का। वाई ऑफ एस क्या है आपकी बार, एस अपॉन टू, यानी एस का जो कोफिशिएंट है वो आपका कैपेसिटर कहलाएगा। तो यहाँ से जो कैपेसिटर है वो वन बाई टू फैरेड का कैपेसिटर आ चुका है। तो इसका मतलब ये है कि कॉन्टिन्यूड फ्रैक्शन से कंप्लीट इक्वेशन सोल्व कर चुके हैं। तो जो मेरा वाई ऑफ एस होगा Cauer-1st Form में, तो पहला एलिमेंट कैपेसिटर है लेकिन पैरेलल में होगा, तो इसका मतलब ये मैंने कैपेसिटर लिख दिया यहाँ पे और ये वन फैरेड का पैरेलल में है। अगला element one by two resistor है वन बाई टू ओम्स का, वो सीरीज में कनेक्ट होगा, तो ये आपका वन बाई टू ओम का रजिस्टर है, सीरीज में कनेक्ट है। नेक्स्ट एलिमेंट अगेन वन फैरेड का कैपेसिटर है जो कि पैरेलल में कनेक्ट होगा, तो ये बच्चों आपका अगेन वन फैरेड का कैपेसिटर पैरेलल में हो गया। अब इसके बाद यहाँ से वन ओम का रजिस्टर है जो सीरीज में कनेक्ट होगा, ये वन ओम का रजिस्टर है। इसके साथ जो लास्ट है वो एस बाई टू यानी वन बाई टू फैरेड का कैपेसिटर है जो कि पैरेलल में कनेक्ट होगा। इस टाइप से वन बाई टू फैरेड का। तो ये है दोस्तों आपका कोर वन फॉर्म यूज़ किया हमने आरसी नेटवर्क्स के लिए और इस टाइप से हमारा पूरा नेटवर्क बना है। एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखना कि जब भी आरसी नेटवर्क का सिंथेसिस करना होगा, कोर वन फॉर्म आपको यूज़ करनी होगी, तो सीरीज़ एलिमेंट हमेशा रजिस्टर होगा और पैरेलल एलिमेंट हमेशा कैपेसिटर होगा। इन जनरल इस टाइप का कुछ डायग्राम बनेगा। अगर आप ये ध्यान रख लेते हैं तो फिर आपके क्वेश्चन गलत होने के कोई चांसेस नहीं होंगे, क्योंकि ये आपका जैसे ही आप सर्किट बना लेंगे तो क्रॉस वेरिफिकेशन से आप पता कर लेंगे कि आपका सर्किट ठीक बना है या आपका सर्किट गलत बना है। तो इस तरीके से कोर वन फॉर्म्स तक हमने पूरा complete RC network in detail discuss कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम core two form of RC networks और उसका सिंथेसिस इन डिटेल डिस्कस करेंगे। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं, आपके कुछ फीडबैक्स रहते हैं तो उन्हें कमेंट बॉक्स में मेरे तक ज़रूर भिजवाएं। Thank you so much for watching this video.